ओके, सो हम लोग पढ़ रहे थे spring Boot के annotations और हम लोगों ने बहुत सारे annotations कवर अप कर लिए यार अपने इस सीरीज के अंदर। सीरीज का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जा करके आप पूरी Playlist एक्सेस कर सकते हो। अब यार सबसे पहले देख लेते हैं हम लोगों ने पिछले वीडियो में कितने annotations कवर किए थे और इस वीडियो में कितने कवर अप करने वाले हैं, क्योंकि यार मैं आपको सिखाने वाला हूँ Spring Boot एंड ये एक अलग सा तरीका है सिर्फ Spring Boot के annotations पढ़ के, क्योंकि यार देखो Spring Boot annotations का ही खेले तो क्यों ना annotations को ही कवर अप कर लेते हैं जिससे कि आपको काफ़ी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। चलिए भाई देखते हैं। तो हम लोगों ने अपने पिछले वीडियो में यार कवर अप किया था यहाँ पे इतने सारे एनोटेशन, ऑलमोस्ट फिफ्टीन, फिफ्टीन से प्लस annotations कवर अप किया था। इस वीडियो में हम लोग क्या करते हैं, ये जो annotations है कुछ JPA से रिलेटेड और annotations है उनको कवर अप कर लेते हैं और मैं आपको एक एक चीज बता देता हूँ। इस वीडियो के अंदर हम लोग मैपिंग सीखेंगे कि एक्चुअली एक टेबल को कैसे दूसरे टेबल के साथ मैप करेंगे, लेकिन हम लोग मैप करेंगे एक्चुअली एंटिटीज को, ठीक है। और एंटिटीज को मैप करने के लिए हमें जरूरत पड़ेगी यहाँ पे इन annotations की। चलो भाई बात बाकी जब मुझे टाइम मिलेगा तो मैं इनके बारे में शॉर्ट नोट्स लिख दूंगा, बाकी आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। चलिए पिछला वीडियो नहीं एक्सेस किया तो जाके एक्सेस कर लो यार अगर आपको सीखना है तो। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं वन टू वन से, फिर वन टू मेनी से एंड मेनी टू मेनी से। ये तीन एनोटेशन कवर करते हैं। बाकी क्वेरी, पैराम और ट्रांजैक्शनल तो बहुत आसान है। मैपिंग्स देखो क्या है भाई, मैपिंग्स का मतलब है, इसको मैं समझाऊंगा आपको, समझाऊंगा यार इस चीज को डेटाबेस के पर्सपेक्टिव से, डेटाबेस के पर्सपेक्टिव से, ठीक है। मतलब थोड़ी देर के लिए आप एंटिटीज को भूल जाइए, थोड़ी देर के लिए आप जावा को भूल जाइए, और आपको क्या करना है, आपको ये देखना है डेटाबेस के अंदर जो टेबल्स होती हैं, जो डेटाबेस के अंदर टेबल्स हैं, इन टेबल्स को गाइस कैसे हम लोग कनेक्ट करते हैं, कैसे हम लोग क्या करते हैं, कनेक्ट करते हैं, कैसे हम लोग कनेक्ट करते हैं। अगर हम टेबल को कनेक्ट करना सीख गए तो हम one to one, one to many, many to many को सीख जाएंगे। देखिए कैसे, हमारे पास दो टेबल हैं। लेट सपोज हमारे पास यहाँ पे एक टेबल है और इसी इसी वीडियो के अंदर हम फॉरेन की के बारे में सीखेंगे। एक हमने बनाई थी प्रोडक्ट टेबल, एक हमने बनाई थी प्रोडक्ट टेबल पिछले वीडियो के अंदर, एक हम बनाएंगे यहाँ पे अभी नई टेबल, क्योंकि दो टेबल को कनेक्ट करना दो टेबल होनी चाहिए। प्रोडक्ट के अंदर बहुत सारी इमेजेस हैं तो हम बनाएंगे बहुत सारी इमेजेस, एक प्रोडक्ट के अंदर बहुत सारी इमेज है या हम्म, हाँ चलो इमेज ही मान लेते हैं। तो हम एक टेबल बनाएंगे इमेजेस को स्टोर करने के लिए, ठीक है, या कैटेगरी को स्टोर करने के लिए चलो बनाते हैं। ये कैटेगरी टेबल है, तो कैटेगरी को स्टोर करने के लिए हम लोग बनाएंगे एक और टेबल जिसके अंदर कैटेगरीज होंगे। चलो भाई वाह वाह बहुत बढ़िया। अब हमारे पास बहुत सारे प्रोडक्ट हैं, सपोज या पहले वो कैटेगरीज बना लेते हैं। हमारे पास टेबल है तो अब ऐसी बात कैटेगरी है, कैटेगरी है, कैटेगरी है, और कैटेगरी की आईडी है हमारे पास सी I D, and category का टाइटल है, टाइटल है, डिस्क्रिप्शन है, ऐसा करके बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। सपोज एक मैं ऐड भी कर देता हूँ, हमारे पास एक आईडी है, टाइटल है हमारे पास ट्रेंडिंग, ट्रेंडिंग एक कैटेगरी तो वही टी डाल, टी डालते हैं, छोटा मैंने डब्बा बना दिया तो टी डाल देते हैं, एंड बाकी ये ट्रेंडिंग कैटेगरी है, दूसरा मोबाइल फोन्स एम डाल देते हैं, ये कैटेगरी है।
अब हमारे पास यहाँ पे प्रोडक्ट्स भी होंगे। चलो भाई प्रोडक्ट की भी टेबल हम लोग बना लेते हैं। एक हमारे पास प्रोडक्ट भी है, बहुत सारे हैं, एक नहीं, एक टेबल ही है, तो प्रोडक्ट की आईडी आ जाएगी यहाँ, प्रोडक्ट की आईडी, देन प्रोडक्ट का नाम, डिस्क्रिप्शन, ऐसे करके इसका भी टाइटल आ जाएगा, टाइटल फिर नेम और ऐसे करके डेटा आ जाएगा। या टाइटल के बाद शॉर्ट डिस्क्रिप्शन, एस डी फिर एल डी, ऐसे करके हमारे पास डेटा आ जाएगा। कुछ प्रोडक्ट को ऐड भी कर देते हैं समझने के लिए। प्रोडक्ट ऐड करेंगे वन, वन पे हम यहाँ पे आई फोन I P add कर देते हैं, बाकी लॉन्ग डिस्क्रिप्शन। फिर हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं ट्रेंडिंग में एक सैमसंग की टीवी एस टी एंड ऐसे करके ऐड कर देते हैं। ठीक है, कुछ चीज़ें मैंने यहाँ पे ऐड कर दी गाइस। अब कनेक्ट हमें करना है टेबल को, बट क्यों कनेक्ट करना है, वाई टू कनेक्ट, क्यों कनेक्ट करना है, ये चीज़ हमें समझना पड़ेगा। क्यों कनेक्ट करना है टेबल को। कनेक्ट ये करना है कि भाई इसलिए कनेक्ट करना है कि हमें इंफॉर्मेशन को अच्छे से हम स्टोर कर पाए ना। हमें एक क्वेश्चन आपके पास, आपके साथ है, ये समझिए, एक क्वेश्चन मैं कर रहा हूँ, हमें ये अपने डेटाबेस के अंदर ये स्टोर करना है कि भैया कौन सा प्रोडक्ट किस कैटेगरी को बिलोंग करता है। अगर आप कनेक्ट नहीं करोगे ना तो इस चीज़ को आप यहाँ पे स्टोर नहीं कर पाओगे। ये चीज़ याद रखिए, कौन सा बंदा किस कैटेगरी, कौन सा बंदा किस कैटेगरी के अंदर है, अगर आप ये चीज़ नहीं स्टोर, इसके अंदर कनेक्टिविटी नहीं करोगे तो ये चीज़ नहीं कर पाओगे। तो इसको कनेक्ट करने के लिए हमें बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी, मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ठीक है, कुछ चीज़ें करनी पड़ेंगी, आपको यूज़ करना पड़ेगा फॉरेन की का कॉन्सेप्ट। फॉरेन की कॉन्सेप्ट यूज़ करना पड़ेगा इसको कनेक्ट करने के लिए। कैसे समझिए, हम क्या करेंगे, बस सिंपल सी बात है, हम जब प्रोडक्ट को ऐड करेंगे तो एक एक्स्ट्रा कॉलम लेके चलेंगे, एक एक्स्ट्रा कॉलम लेके चलेंगे और प्रोडक्ट के साथ हम यहाँ पे कैटेगरी आईडी भी स्टोर करते रहेंगे। हम यहाँ पे कैटेगरी आईडी सी I D भी उसकी स्टोर कर लेंगे। हाँ, तो मैं क्या करूँगा सिंपली देखिए, हम क्या करेंगे, जब हम प्रोडक्ट को ऐड कर रहे होंगे ना तो हम यहाँ पे कैटेगरी आईडी को भी अपने टेबल के अंदर रख लेंगे। जैसे हमने ये प्रोडक्ट ऐड किया आईफोन, तो आईफोन की आईडी वन है, प्रोडक्ट की आईडी वन है और टेबल है IP, short description long description है। बट साथ ही साथ में हम यहाँ क्या करेंगे, हम इसकी प्राइमरी की उठा के और यहाँ पे रख देंगे। मतलब यहाँ पे हम अगर ये ट्रेंडिंग है तो हम वन डाल देंगे। ये बेसिकली कैटेगरी की आईडी है। क्या है? कैटेगरी की आईडी है। और ये एक्चुअली होती है फॉरेन की हमारी, मतलब ऐसा ऐसा कॉलम जो दूसरे टेबल की प्राइमरी की को रिप्रेजेंट करता है अपने टेबल के अंदर, ठीक है, उसी को हम फॉरेन की बोलते हैं। जब हमने दूसरा ऐड किया product description Samsung TV short description long description, तो हमने यहाँ बता दिया कि भाई ये भी एक ट्रेंडिंग आइटम है, ये भी एक ट्रेंडिंग आइटम है। तो इस तरह से हम ऐड करते जाएंगे, क्या क्या ऐड करते जाएंगे, इस तरह से हम ऐड करते जाएंगे और कैटेगरी की आईडी यहाँ पे हम लोग डालते जाएंगे। ये होती फॉरेन की। That means हमने एक एक्स्ट्रा ही कॉलम बना लिया इन्फॉर्मेशन को स्टोर करने के लिए प्रॉपर, इसी को हम बोलेंगे फॉरेन की। तो हमने टेबल को कनेक्ट कर लिया। इसी तरह से हम एक कह सकते हो कि यहाँ पे वन टू वन भी मैनेज होता है, उसी तरह से हमारे पास यहाँ पे वन टू मेनी भी सेम से मैनेज हो जाएगा। देखो एक कैटेगरी के अंदर मल्टीपल प्रोडक्ट आ रहे हैं भाई, देखो वन वन दो बार आया ना, तो एक कैटेगरी के अंदर ट्रेंडिंग के अंदर दो प्रोडक्ट आ गए, ये भी और ये भी, तो ये वन टू मेनी है, मतलब एक, एक कैटेगरी के अंदर कैटेगरी एंड प्रोडक्ट्स है। इसको आप ऐसे समझो, ठीक है।
एक कैटेगरी है सिंगल, तो एक सिंगल कैटेगरी के अंदर मल्टीपल प्रोडक्ट्स जा सकते हैं, तो इधर आप एन लिख दो, इधर वन लिख दो, ठीक है। ये वन टू एन मतलब वन टू मैनी हो जाएगा, वन टू एन मतलब वन टू मैनी हो जाएगा, वन टू एन। और वन टू वन का मतलब एक कैटेगरी सिर्फ और सिर्फ एक प्रोडक्ट से ही बिलोंग करेगी, वन इधर भी है और वन इधर भी है, बट एक्चुअली ऐसा होता नहीं, बहुत कम केसेस में होता है, इसको बोलते हैं वन टू वन, ठीक है। उसी तरह से अगर one to one, one to many, इसके मैनी टू मैनी रखना है तो आप देखो मैनी टू मैनी कुछ ऐसा होता है, एन कैटेगरी एन प्रोडक्ट्स, मतलब एन टू एन। इसको ऐसा समझो एक कैटेगरी के अंदर बहुत सारे प्रोडक्ट हो सकते हैं और एक प्रोडक्ट बहुत सारी कैटेगरी में भी हो सकता है। हो सकता है कि ये सैमसंग का फ़ोन है, सैमसंग सैमसंग का फ़ोन है, हो सकता है सैमसंग का फ़ोन एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा जो है ये दो कैटेगरी में आ रहा है, ये ट्रेंडिंग में भी आ रहा है, ट्रेंडिंग में आ रहा है, और ये मोबाइल फ़ोन के कैटेगरी में भी आ रहा है, मोबाइल फ़ोन की कैटेगरी में आ रहा है। तो हुआ क्या, जो प्रोडक्ट है वो दो कैटेगरी के अंदर आ रहा है, मतलब मल्टीपल कैटेगरीज के अंदर आ सकता है। और जो कैटेगरीज हैं, जैसे ट्रेंडिंग है, ट्रेंडिंग है, इस ट्रेंडिंग के अंदर भी तो मल्टीपल चीज़ आ सकती हैं। सैमसंग का फ़ोन एक आ जाएगा, Samsung phone S twenty four ultra, iPhone आ जाएगा, आईफोन आ जाएगा, आईफोन आ जाएगा, इसी तरह मल्टीपल प्रोडक्ट आ जाएंगे। तो इन दोनों को अगर कंबाइन करो ना तो आप इस चीज़ को समझो गाइस, एक फ़ोन मल्टीपल कैटेगरी के अंदर है और एक कैटेगरी के अंदर मल्टीपल फ़ोन है, that means ये वन टू मैनी रिलेशनशिप हो जाएगा। तो ये जो scenario one to many relationship का है, इसी रिलेशनशिप को मैनेज करने के लिए हम ये सारे एनोटेशंस यूज़ करते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ एग्जैक्टली सेम सिनेरियो मैं इंप्लीमेंट करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आते हैं, देखिए अगेन मैं क्या करूँगा, सबसे पहले दो टेबल होनी चाहिए। तो हमारे पास देखो प्रोडक्ट है ना, एक, एक टेबल इससे बन रही, एक टेबल मैं और बनाऊंगा। मैं अपने एंटिटी पे राइट क्लिक करूंगा, क्लास पे जाऊंगा और बना दूंगा इमेजेस या क्या था भाई, categories, category, category entity. And क्योंकि हमारा जो ये वाली प्रॉपर्टी कौन सी, D D L dash auto, इसको हमने अपडेट कर, कर रखा है। That means जैसे हम एंटिटी बनाएंगे अपने आप से ये क्या करेगा, हमारे टेबल क्रिएट कर देगा। तो हम यहाँ पे एंटिटी बना देंगे। एंड टेबल अगर मैं कस्टमाइज करना चाह रहे तो नेम हम क्या करेंगे, कस्टमाइज कर लेंगे क्या, जैसे फॉर एग्जांपल हमने नेम रख दिया इसका प्रोडक्ट अंडरस्कोर कैटेगरीज, तो टेबल ये बनेगी जाके। इसके अंदर फिर हमारे पास एक आईडी होनी चाहिए, इंटीजर आईडी, और आईडी ऑब्वियस बात कैटेगरी के अंदर है तो कैटेगरी आईडी होगी। एंड then हम इसे आईडी बना देंगे, आईडी बना देंगे। एंड साथ ही साथ में हम जनरेटेड वैल्यू भी यूज़ करेंगे स्ट्रेटजी में, आइडेंटिटी में यूज़ करूँगा, सॉरी आइडेंटिटी स्ट्रेटजी में हम यूज़ करेंगे आइडेंटिटी, ठीक है। देन अगेन इसके अंदर क्या होगा भाई, इसके अंदर हम डाल देते हैं स्ट्रिंग कैटेगरी का टाइटल होगा, title, title and then private string about या डिस्क्रिप्शन, जो भी रखना आप रख सकते हो। अब जैसे आप रन करोगे ना तो आपके पास एक टेबल और बन के आ जाएगी, एक टेबल आपके पास और बन के आ गई, मैं श्योर हूँ बन के आ गई। और कहाँ गया भाई, ठीक है, सो मैं रिफ्रेश करता हूँ तो हमारे पास एक कैटेगरी टेबल और बन के आ गई। ये देखिए प्रोडक्ट कैटेगरीज आईडी है, अबाउट है, डाटा है। बट इस टेबल के अंदर गाइज, इन दोनों टेबल के अंदर प्रोडक्ट और प्रोडक्ट कैटेगरीज के अंदर अभी कोई मैपिंग नहीं है। हम मैपिंग कैसे करेंगे, मतलब हमें यही मैनेज करना है, यही स्टोर करना है जो हम लोगों ने यहाँ पे सीखा था, ये चीज़ कि हम वन टू वन मैपिंग कर लें, वन टू मेनी मैपिंग कर लें, मेनी टू मेनी मैपिंग कर लें। तो हम बारी बारी से इसको सीखते हैं। ठीक है, हम चाहते हैं कि हम एक कैटेगरी के अंदर एक ही प्रोडक्ट रख पाएँ और एक प्रोडक्ट एक ही कैटेगरी के अंदर रख पाएँ, वन टू वन रखना चाह रहे हैं। तो ये जो कैटेगरी है इसके अंदर एक प्रोडक्ट होना चाहिए, तो मैं लिखूंगा प्राइवेट प्रोडक्ट एंड प्रोडक्ट, एक ही प्रोडक्ट है तो हम यहाँ पे लगा देंगे one two one single product. अब क्या होगा, एक कैटेगरी के अंदर सिर्फ एक प्रोडक्ट होगा। ये अभी है यूनी डायरेक्शनल मैपिंग, मतलब एक तरफ से है मैपिंग। अगर आपके पास कैटेगरी होगी तो आप कैटेगरी डॉट प्रोडक्ट करके प्रोडक्ट उस कैटेगरी का प्रोडक्ट निकाल सकते हो। इसका गेटर सेटर बना लेते हैं हम लोग, not constructor, I want to create getter setter. ठीक है, अब अगर आप रन करोगे तो आप देखोगे यहाँ पे क्या होगा, सिंगल डायरेक्शनल मैपिंग है और यहाँ पे बन गया है, ये देखिए मैंने रिफ्रेश किया, रिफ्रेश किया तो एक कॉलम बन गया है। किसके अंदर बना होगा यार, आई थिंक रिफ्रेश करो ना यार, हम्म, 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 इसको बंद करो। ठीक है, एंड प्रोडक्ट कैटेगरीज को ओपन करते हैं एंड ये देखिए प्रोडक्ट आईडी बन चुका है। दैट मीन्स जब आप कैटेगरी ऐड करोगे तो प्रोडक्ट आईडी यहाँ मैनेज होगी, कैटेगरी के अंदर प्रोडक्ट्स आएंगे, कैटेगरी के अंदर प्रोडक्ट्स आएंगे। ठीक है, बट ये यूनी डायरेक्शनल मैपिंग है, मतलब कैटेगरी ऐड करोगे तो प्रोडक्ट की आईडी उस कैटेगरी के अंदर आती रहेगी जितनी कैटेगरी ऐड करते जाओगे। लेकिन अब यहाँ पे सिर्फ ये मैनेज हो पा रहा है कि कैटेगरी किस प्रोडक्ट, वो कैटेगरी किस प्रोडक्ट को बिलोंग कर रही है। बट हमें चाहिए क्या, हमें दोनों बाई डायरेक्शनल मैपिंग चाहिए कि कैटेगरी तो हम प्रोडक्ट निकालें, प्रोडक्ट है तो कैटेगरी निकालें। तो हम उसके, इसके उसके लिए क्या करेंगे, अगर हमारे पास कैटेगरी है तो हम प्रोडक्ट निकाल लेंगे, प्रोडक्ट निकालेंगे। अब हम चलेंगे प्रोडक्ट में, हम चलेंगे प्रोडक्ट, तो हमारे पास अगर प्रोडक्ट है तो हमें कैटेगरी भी तो निकाल, हम कैटेगरी भी तो निकाल लेंगे भैया वो प्रोडक्ट किस कैटेगरी का है। तो हम यहाँ पे बना देंगे एक कैटेगरी, कैटेगरी, और यहाँ पे हम लगा देंगे वन टू वन। ठीक है, एक चीज़ और है, अब हम बाई डायरेक्शनल मैपिंग मैनेज करने के लिए दो चीज़ नहीं यूज़ करेंगे, एक ही कॉलम का यूज़ करेंगे। हम नहीं चाहते कि भैया ये प्रोडक्ट के अंदर भी एक कॉलम बना दे कैटेगरी का फॉरेन की, और कैटेगरी के अंदर भी एक कॉलम बना दे फॉरेन की का। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे लिखूंगा कि भैया हम मैनेज मैप्ड बाय और मैप्ड बाय that column, category के अंदर जो है ना ये प्रोडक्ट मैप्ड बाय दिस, तो क्या होगा कि इस वाले कॉलम, ये वाला कॉलम बनाएगा, और अगर आप इधर लिख दो मैप्ड बाय दैट तो वो वाला कॉलम बनाएगा। तो मैं क्या करता हूँ, इधर नहीं, मैं चाहता हूँ बनाना भाई अपने प्रोडक्ट के अंदर कैटेगरी डालना चाह रहा हूँ, तो मैं कैटेगरी में आऊँगा और यहाँ लिख दूंगा मैप्ड बाय कैटेगरी।
कैटेगरी, ठीक है। अब फाइनली मैं रन करने से पहले मैं दोनों टेबल्स को हटा दूंगा या कैटेगरी को हटा देता हूँ, ड्रॉप टेबल, ठीक है। एक बार मैं रन करता हूँ, लेट्स सी ये हमारे पास, ठीक है, आ जाते हैं, रिफ्रेश कर लेते हैं और दोबारा से खोलेंगे हम प्रोडक्ट कैटेगरीज के अंदर। आप देखोगे तो कुछ नहीं आया क्योंकि मैप्ड बाय कैटेगरी के अंदर हमने मैप बाय कैटेगरी के अंदर मैप्ड बाय प्रोडक्ट हमने आई थिंक क्या यूज़ किया था, किसके अंदर, कैटेगरी के अंदर मैप्ड बाय कैटेगरी यूज़ किया, मतलब मैपिंग होगी वो उसका रिस्पॉन्सिबल प्रोडक्ट होगा, ये वाला कॉलम होगा, दैट मीन्स ये मैनेज करेगा अपने टेबल के अंदर। तो अगर अगर आप प्रोडक्ट को देखोगे तो आप देखोगे ये देखिए कैटेगरी आईडी आ गई, दैट मीन्स जब आप प्रोडक्ट ऐड करोगे तो कैटेगरी आप स्पेसिफाई कर सकते हो, ठीक है। इसलिए यूज होता है one to one, one to one. अब यहाँ पे वन टू वन मैपिंग रहेगी, दैट मीन्स एक प्रोडक्ट के अंदर देखिए एक प्रोडक्ट के अंदर सिर्फ सिंगल कैटेगरी है, सिंगल कैटेगरी है, और एक कैटेगरी के अंदर सिर्फ सिंगल प्रोडक्ट है बस। अब आपको क्या करना है, कैटेगरी बनानी, प्रोडक्ट बनाना है, प्रोडक्ट के अंदर सेट कैटेगरी करनी है और कैटेगरी के अंदर सेट प्रोडक्ट करना है, दोनों को सेव कर देना है। कभी कभी कैस्केड भी यूज होता है तो एक सेव करोगे दूसरा अपने आप से सेव हो जाएगा। ओके चलो भाई ये चीज़ हो गई। अब बात करते हैं one to many. One to many same ऐसे बनता है, बट अब एक के अंदर मल्टीपल चीज हो सकती है। कैसे, देखिए हम चाहते हैं कैटेगरी के अंदर मल्टीपल प्रोडक्ट्स रहें, एक कैटेगरी के अंदर मल्टीपल प्रोडक्ट्स रहें, तो हम क्या करेंगे, कैटेगरी में जहां पे हम लोगों ने सिंगल यूज किया था ना, एक कैटेगरी के अंदर मल्टीपल प्रोडक्ट्स, तो हम यहाँ पे यूज करेंगे private list of products and product list, ठीक है। एंड यहाँ पे यूज करेंगे वन टू मेनी इस केस में, एंड अगेन मैप्ड बाय, ये भी मैप्ड बाय क्या होगा, कैटेगरी, उस कॉलम का कैटेगरी, ठीक है। बाकी ये क्या है, ये कह रहा है one to many incorrect, one to one, okay ठीक है। सो अब हमें यहाँ पे ये वाला गेटर सेटर भी हटाना होगा एंड हल्का सा हमें उधर से भी चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। मतलब एक कैटेगरी के अंदर मल्टीपल प्रोडक्ट्स हैं, मतलब अगर कैटेगरी का ऑब्जेक्ट मिलेगा तो उस केस में आप उस ऑब्जेक्ट पे प्रोडक्ट लिस्ट निकाल लोगे, पूरी पूरी प्रोडक्ट प्रोडक्ट लिस्ट निकाल सकते हो, मल्टीपल प्रोडक्ट निकाल सकते हो। और अगर आपके पास प्रोडक्ट है तो आप एक ही कैटेगरी होगी, मतलब वन टू मेनी, एक प्रोडक्ट एक कैटेगरी के अंदर होगा और एक कैटेगरी के अंदर मल्टीपल प्रोडक्ट होंगे, ठीक है। तो अब आपको यहाँ पे क्या करना है, अब आपको यहाँ पे वन टू वन नहीं, वन टू मेनी, और इधर से देखोगे तो मेनी टू वन होगा, मतलब मेनी टू वन। तो हम यहाँ पे यूज करेंगे at the rate many to one. ये देखिए आपका काम हो गया, रन कर लोगे, ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं होगी, परफेक्टली चलेगा और मैपिंग्स आपके हो जाएंगे। ये देखिए मैपिंग्स आपके हो जाएंगे एंड कोई भी चेंज भी नहीं होगा। I think one to many और वन टू वन कुछ एक ही जैसे काम करता है, तो इसको सेव कर हटा लो। कैटेगरी को ओपन करोगे तो कोई भी चेंज नहीं होगा, प्रोडक्ट को ओपन करोगे कोई भी चेंज नहीं होगा, क्योंकि इसी से मैनेज हो जाएगा ना, मल्टीपल प्रोडक्ट्स आ जाएंगे उसी कैटेगरी के अंदर, आपका काम हो जाएगा। और ये सेव हो रहा है क्योंकि बार बार मैं रन कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये हो जाएगा लास्ट। अब लास्ट मैपिंग का कॉन्सेप्ट देखते हैं, many to many. Many to many मतलब वही, एक कैटेगरी के अंदर मल्टीपल प्रोडक्ट्स और एक प्रोडक्ट मल्टीपल कैटेगरी से बिलोंग करता है। तो मेनी टू मेनी, इधर से तो मेनी हमारा है ही है भाई, एक कैटेगरी है उसके अंदर मल्टीपल प्रोडक्ट्स, तो हम यहाँ पे बस क्या करेंगे, मेनी टू मेनी कर देंगे, वन टू मेनी नहीं, मेनी टू मेनी कर देंगे, ठीक है। मतलब एक कैटेगरी के अंदर मल्टीपल प्रोडक्ट्स है और उधर से एक प्रोडक्ट के अंदर मल्टीपल कैटेगरी हमें चाहिए, तो इसको मैं क्या करूंगा, इसको हटा दो भाई, एंड यहाँ प्राइवेट लिस्ट मल्टीपल कैटेगरी होंगी, एंड ये होगा कैटेगरी लिस्ट आपका, एंड इस बार भी मेनी टू मेनी होगा बस। और मैप्ड बाय मैंने लगा रखा है क्या, category mapped by category list कर दो भाई, कॉलम का नाम लिखते हैं ना, तो कैटेगरी लिस्ट या फिर हाँ कैटेगरी लिस्ट ही कर दो यार, कैटेगरी लिस्ट ही कर दो, ठीक है। तो अब क्या होगा कि अब एक प्रोडक्ट के अंदर मल्टीपल कैटेगरीज, मतलब एक प्रोडक्ट है वो किस किस कैटेगरी से बिलोंग कर रहा है ये भी हम निकाल सकते हैं। अगर प्रोडक्ट का ऑब्जेक्ट मिला तो हम कैटेगरी लिस्ट निकाल लेंगे, और अगर कैटेगरी का ऑब्जेक्ट मिला तो हम प्रोडक्ट लिस्ट भी निकाल लेंगे, और मैनी टू मैनी से मैप भी हो गया। इसको मैनेज करने के लिए गाइस एक अलग से टेबल क्रिएट होगी, एंड टेबल क्रिएट होगी कुछ इसको मैनेज करने के लिए, क्योंकि हमने मैप्ड बाय कैटेगरी के अंदर मैप्ड बाय कैटेगरी लिस्ट ले रखा है ये वाला, तो इधर से टेबल बनेगी प्रोडक्ट की तरफ से। मैं दिखाता हूँ, मैंने रन किया and you will find something interesting will happen. कौन सी इंटरेस्टिंग चीज, देखिए मैं रिफ्रेश करता हूँ, अरे भाई हो जा, ले रिफ्रेश मैंने किया एंड कैटेगरी लिस्ट देखोगे सेम, कोई चेंज नहीं, प्रोडक्ट लिस्ट देखोगे कोई भी चेंज नहीं होगा, कोई भी चेंज नहीं होगा। ये पहले वाले के लिए है, वन टू मेनी के लिए, बट हमारे पास एक नई टेबल बन के आ गई, products category list, products category list, ठीक है। प्रोडक्ट्स इज बेसिकली हमारा table entity and category list, product मतलब एंटिटी, क्योंकि हमने मैप बाय प्रोडक्ट के अंदर कैटेगरी लिस्ट किया था ना, तो प्रोडक्ट अंडरस्कोर कैटेगरी लिस्ट आपके उसका नेम है, फील्ड का नाम है, वेरिएबल का नाम है। अगर मैं रिफ्रेश करूं, ओपन करूं तो आप देखोगे ये मैनेज किया जाएगा, इसके अंदर कुछ नहीं रखा जाएगा, प्रोडक्ट लिस्ट डाली जाएगी एंड कैटेगरी लिस्ट डाली जाएगी, मतलब product list, category list, product list, category list इसके अंदर आती जाएंगी। ये बताने के लिए कौन सा प्रोडक्ट किस कैटेगरी के अंदर है, किस कैटेगरी के अंदर कौन सा प्रोडक्ट है, बस ये मेनी टू मेनी है। अगर आप ये मैप्ड बाय लिखना भूल जाओगे तो इधर से भी एक टेबल बन जाएगी, कैटेगरीज या categories underscore this product list, but हमें सिर्फ इधर से बनाना था, तो हमारे पास products, products underscore category list नाम से टेबल बनी इसको मैनेज करने के लिए। तो one to many, many to many, ये सब शायद समझ गए होंगे। बाकी इसका डेडिकेटेड वीडियो यार, मैपिंग्स कैसे जेपीए मैनेज होती है, सिंगल वीडियो मैंने सब कुछ बता रखा है, तो उसको जाके देख, देख लो यार, नीचे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, अदरवाइज आप सर्च कर लो यार, मिल जाएगा कि mappings, JPA mappings by Learn Code with Durgesh, अपने आप से मिल जाएगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं यार, कुछ और चीज़ मैं आपको बताता हूँ। कहाँ गया हमारा अपना अपना अपना, कोई बात नहीं, सर्च कर लेते हैं दोबारा से, Learn Code with Durgesh GitHub, GitHub enter कर दो एंड ये रहा, यहाँ पे चले जाओ, रिपोजिटरीज के अंदर चले जाओ and you will find latest repository and ये रहा। तो हमारे पास ये तीनों हो चुके हैं। क्वेरी और परम को कवर कर लेते हैं एंड ट्रांजेक्शन को कवर कर लेते हैं, आ जाते हैं भाई। अब बात करते हैं डेटा को फेच करने की। डेटा को फेच करने की हमें प्रोडक्ट्स, हमारे पास बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं, ये देखिए प्रोडक्ट्स इतने सारे प्रोडक्ट्स हैं और प्रोडक्ट को हमें फेच करना है। तो हम क्या करेंगे, अब प्रोडक्ट को फेच करने के लिए हमें रिपोजिटरी चाहिए होगा, तो अपने मेन ऐप के अंदर चलते हैं, जो सेव कर रहा था इसको हम लोग कमेंट आउट कर देते हैं, ठीक है। प्रोडक्ट को फेच करने के लिए हमारे पास रिपोजिटरी है, क्या है, रिपोजिटरी, रिपोजिटरी डॉट फाइंड, ये देखिए फाइंड ऑल है, फाइंड ऑल हम निकाल सकते हैं, फाइंड वन भी है हमारे पास, फाइंड वन भी कर सकते हैं, फाइंड बाय आईडी भी है, फाइंड बाय आईडी भी है। तो ये मेथड्स हैं डेटा को फेच करने के लिए। अगर आप फाइंड ऑल करोगे ना तो आपको एक लिस्ट मिल जाएगी, उस लिस्ट को आप यूज़ कर सकते हो। मैंने कहा फॉर ईच से मैं ट्रेवर्स करता हूँ एंड हम फॉर ईच से ट्रेवर्स कर लेते हैं एंड फाइनली हम लोग को एस आउट कर लो एंड डेटा को प्रिंट कर दो, data dot get name print कर देते हैं एंड आपका सारे डेटा प्रिंट हो जाएगा। अब लोचा कहाँ आएगा पता है, ये देखिए सारा डेटा प्रिंट हो गया, आईफोन थर्टीन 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 सब प्रिंट हो गया। अब डेटा लोचा पता है कहाँ आएगा इस लोचा, लोचा आएगा कि ये जो फाइंड ऑल मेथड है ये प्री डिफाइंड मेथड है आपके प्रोडक्ट रिपोजिटरी के अंदर, लेकिन हर बार ये पॉसिबल नहीं है कि प्री डिफाइंड मेथड ही यूज हो। बहुत बार आप खुद कस्टम क्वेरी लिखनी पड़ेगी, अपने हिसाब से डेटा को फेच करना पड़ेगा। So how will do that, हम वो कैसे करेंगे? ये तो भाई ठीक है सारा निकालो, बट हमें कुछ वेयर क्वेरी लगानी है, कुछ कस्टम निकालना है, कुछ ज्वाइन करना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, अपने रिपोजिटरी के अंदर आएंगे, रिपोजिटरी के अंदर आएंगे, कहाँ गया प्रोडक्ट रिपोजिटरी के अंदर प्रोडक्ट, यहाँ पे, यहाँ पे हम मेथड्स क्रिएट कर सकते हैं, मेथड्स अलग अलग से क्रिएट कर सकते हैं। एक होता है कस्टम फाइंडर मेथड्स बनाना है, कस्टम मेथड्स बनाना, उसका एक रूल होता है। आप, मैंने कहा पब्लिक एंड मैंने कहा हमें, हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं list of product, list of product, product, ठीक है, और नाम इसका होगा, नाम फिक्स होगा। कैसे, अगर आपको गेट, गेटर मेथड चाहिए तो आप लिखो फाइंड बाय, अब आपको किस फील्ड वाइज डेटा फेच करना है, मैंने कहा चलो फाइंड बाय हमें निकालना है, फाइंड बाय प्रोडक्ट, जरा कॉलम प्रोडक्ट वाली क्लास देखो, प्रोडक्ट क्लास देखो, ये रहा। तो find by product ID fetch कर सकते हो, फाइंड बाय नेम फेच कर सकते हो। मैंने कहा ठीक है, find by name camel case में लिख दीजिए बस, और यहाँ पे एक नेम लिख दीजिए बस। अभी मेथड काम करेगा अपने आप से, इसकी इंप्लीमेंटेशन अपने आप से जेपीए लिख देगा, आपको लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वाह कमाल की चीज़ है भाई, इसी बात पे ठोको लाइक, ठीक है। इसी तरह अगर आपको निकालना है डेटा प्राइस वाइज कि भैया इतने प्राइस का रेट सारे प्रोडक्ट आ जाएं, उतने, जैसे आपने कहा पाँच रुपये वाले सारे प्रोडक्ट आ जाएं, तो आपको यहाँ पे क्या लिखना है, हम पब्लिक वैसे इंटरफेस के अंदर लिखने की जरूरत नहीं है तो इसको हटा सकते हो, पब्लिक बाय डिफॉल्ट होता है। तो हम कहेंगे हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं list of product and find by and price वाली फील्ड को कैमल केस में आप लिख दीजिए एंड यहाँ पे आपका डबल प्राइस आ जाएगा, तो ये काम हो जाएगा। बट कभी-कभी इससे भी खतरनाक, इससे भी आपका काम नहीं होता, कभी-कभी आपको और भी कॉम्प्लेक्स चीज बना करनी होती है, तो आप यहाँ पे क्वेरी भी लिख सकते हो। कैसे मैं बताता हूँ, आप एक्सपेक्ट करो लिस्ट, एक्सपेक्ट करो लिस्ट प्रोडक्ट एंड नाम कुछ भी लो, कोई दिक्कत नहीं, get products by custom query. यहाँ पे हमें क्वेरी चलानी है, ठीक है, क्वेरी चलानी है। यहाँ पे बॉडी तो लिख नहीं सकते क्योंकि इंटरफेस है, तो हमें क्वेरी लिखने के लिए हमारे पास एनोटेशन दिया गया है, क्वेरी एनोटेशन। क्वेरी एनोटेशन, इस क्वेरी एनोटेशन की हेल्प से हम लोग क्वेरी लिख सकते हैं। बट ये जो क्वेरी होगी गाइस वो होगी एचक्यूएल या जेपीक्यूएल, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्वेरी लिख सकते हैं, सेलेक्ट सेलेक्ट यू फ्रॉम, और हमें एंटिटी लेनी है, select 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 you from या P P P from product P, product P, ठीक है। तो हमने ये जो क्वेरी है वो जेपीक्यूएल है। जेपीक्यूएल क्या है यार, आप थोड़ा सा सर्च कर सकते हो यहाँ पे जेपी जेपीक्यूएल, या इसको एचक्यूएल भी बोल सकते हैं, hybrid query language, Java persistent query language, JPQL, QL, L भी लिखो ना, जेपीक्यूएल। देखिए, अच्छा जावा परसिस्टेंट बोलते थे, अभी इसका नाम है Jakarta persistent query language, JPQL, formerly Java persistent query language. पहले इसको जावा परसिस्टेंट बोलते थे, अब जकार्ता परसिस्टेंट क्वेरी लैंग्वेज बोलते हैं। Is a platform independent object oriented query language defined as a part of Jakarta persistent. तो ये ये है डेटाबेस इंडिपेंडेंट, प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट है, मतलब इसको लिखोगे कहीं भी चलेगा भाई, ठीक है। तो इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ सकते हो, क्वेरीज कैसे बनाते हैं, कैसे बनाते हैं, मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे आगे क्वेरी, ये ये मेथड काम करेगा, सारे प्रोडक्ट्स को फेच करके लाएगा। मैं यूज़ करके दिखाता हूँ इसको। यहाँ पे सिंपली यहाँ पे मैं कॉल करूँगा get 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 product by custom query. अभी भी हमारा मेथड सेम काम करेगा क्योंकि क्वेरी हमारी एग्जीक्यूट हो जाएगी, ठीक है। ये देखिए सारे मेथड, सारे हमारे डेटा आ रहा है। दैट मीन्स इसका काम तो समझ गए ना, क्वेरी, क्वेरी एनोटेशन है क्वेरी लिखने के लिए, custom query JPQL. If you want to write native query तो आप यहाँ पे नेटिव क्वेरी भी स्पेसिफाई कर सकते हो भाई। नेटिव मतलब हर एक डेटाबेस की अलग अलग एसक्यूएल क्वेरी, तो यहाँ पे आप नेटिव को क्या कर सकते हो, आई थिंक इसमें नेटिव क्वेरी को ट्रू कर सकते हो। एंड यहाँ पे क्या था, क्या था वैल्यू, वैल्यू में अपनी क्वेरी डाल सकते हो, select asterisk from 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 table का नाम क्या है यार, प्रोडक्ट्स, आई थिंक प्रोडक्ट्स। अभी भी एक सेम काम करेगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे नेटिव क्वेरी भी बता सकते हो, नेटिव क्वेरी भी बता सकते हो, ये देखिए, ठीक है। तो ऐसे ऐसे आप यूज़ करोगे। कभी कभी आपको ज़रूरत पड़ेगी कि इस क्वेरी के अंदर आप डायनेमिक वैल्यू लाओ, तो उसके लिए आपको यहाँ पे ये यूज़ करना पड़ेगा at the rate param, at the rate param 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 use करके मैं आपको दिखाता हूँ। तो मैं क्या करता हूँ, इसी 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 को कमेंट कर दूँ एंड हम यूज़ करेंगे यहाँ पे एट द रेट क्वेरी, हम बनाएंगे एक एच क्यू एल या जे पी क्यू एल जिसमें डायनेमिक डेटा होगा। मैं कहूँगा product select P from product P where query लगाऊंगा, पी डॉट मुझे निकालना है, पी डॉट नेम, और नेम में हमें लगाना है कुछ ऐसा एंड नेम, ठीक है। तो हमें पैरामीटर लगाना है, आई थिंक इक्वल टू के बाद लगेगा, मुझे याद पता नहीं, I don't know, <laughs> देखते हैं। हाँ, टू इक्वल टू के बाद लगेगा, और अगर आप कोलन इक्वल टू पहले लगा दोगे तो ये एरर दे रहा है, तो आप इक्वल टू के बाद लगाएंगे, ठीक है। तो अब ये जो है, ये नेम जो है गाइस, ये नेम एक्चुअली आपका पैरामीटर है, डायनेमिक पैरामीटर। इस डायनेमिक पैरामीटर को पास करने के लिए हम यूज़ करेंगे ये एट द रेट पैरम। कैसे? आपको यहाँ यहाँ पे आपको पैरामीटर के अंदर एक वेरिएबल लिखना है name, and in order to that आप यहाँ पे डायरेक्ट पैरम यूज़ कर सकते हो। ये रहा। I think I think I think param के अंदर हमें बताना है नेम, ठीक है। तो ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है okay okay, so we have to pass this name from the caller method, जहां से हम लोग इसको कॉल कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा, अगर ये पैरामीटर और ये वेरिएबल नेम सेम है तो आपको ये लिखने की ज़रूरत नहीं होती है, आप डायरेक्टली यूज़ कर सकते हो। I think value is missing, I think value pass करना ज़रूरी है, हाँ ज़रूरी है आई थिंक। हाँ, तो नेम पास कर देंगे हम, पैरामीटर का नाम पास कर देंगे। अब हम यहाँ यूज़ करेंगे वो नाम जो हमें पास करना है, आई फोन थर्टीन। देखते हैं आईफोन ही आता है कि कुछ और भी आ जाता है। आई थिंक that कुछ गड़बड़ा आ गया, हम्म, कुछ इशू हो गया। No argument for the name, कोई आर्गूमेंट नहीं है क्या हमारे पास? कोई आर्गूमेंट नहीं है, आर्गूमेंट नहीं है, आर्गूमेंट है तो भाई नेम के लिए आर्गूमेंट है तो पैरम्स हमने पास भी किया है। आ, एक बार और ट्राई करेंगे। हाँ ठीक है, तो आपको यहाँ पे स्पेस नहीं देना है, एंड इस केस में हमारे पास आना चाहिए था बट आया नहीं। हो सकता है हम लोगों ने आईफोन थर्टीन वाली वैल्यू डाली है कि नहीं डाली, लेट्स चेक इट आउट. हम लोगों ने आईफोन थर्टीन डाला, आईफोन की स्पेलिंग गलत हो गई, I P O यानी है आईफोन, आईफोन रन करो, आईफोन आना चाहिए, आईफोन आना चाहिए। हाँ here we go, iPhone आ रहा है, आईफोन आ रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आप क्वेरीज को कस्टमाइज कर सकते हो, कस्टम क्वेरीज बना सकते हो, क्वेरी के अंदर पैरामीटर्स पास कर सकते हो। अगर आपको एक और पैरामीटर लेना है तो आप यहाँ पे एंड लगा के इस लाइव वगैरह भी चेक कर सकते हो कि अगर लाइव ट्रू है तो आप उस हिसाब से आप लाइव की वैल्यू ले लो, यहाँ पास कर सकते हो। इस तरह लाइक क्वेरी, सर्च की क्वेरी अलग अलग बना सकते हो, पैरामीटर्स को पास कर सकते हो। फाइनली इस वीडियो के लास्ट ट्रांजेक्शन या लास्ट एनोटेशन पे बात करते हैं जो कि बहुत आसान है, ट्रांजेक्शनल। ट्रांजेक्शनल एक्चुअली ट्रांजेक्शनल जो एनोटेशन है ये हम मेथड पे यूज़ कर सकते हैं, क्लास पे भी यूज़ कर सकते हैं। इसका काम है कि हम किसी मेथड पे यूज़ कर लिया तो उसके सारे मेथड्स के अंदर जो इंस्ट्रक्शंस हैं उसको as a atomic statement execute करने के लिए होगा, दैट मीन्स उसको एज अ ट्रांजेक्शन एग्जीक्यूट करने के लिए होगा। मैं बताता हूँ, जैसे हमारे पास एक सर्विस है, let me create one service, service service है, हाँ सर्विस है, बहुत सारी सर्विस है। प्रोडक्ट सर्विस की बात करते हैं, ठीक है, प्रोडक्ट सर्विस की बात करते हैं। तो हमारे पास सपोज एक मेथड है public void insert ten products, ten products products, और इसके अंदर हमने यहाँ पे टेन प्रोडक्ट्स इंसर्ट करने का कुछ प्रोडक्ट कोड लिख दिया, प्रोडक्ट वन, ऐसे करके हमने ऐसे करके हमने टेन प्रोडक्ट्स इंसर्ट करने का कोड लिख दिया, six seven eight nine and ten. अब क्या होगा कि अभी ये ट्रांजैक्शन अभी ये ट्रांजैक्शन नहीं है। ऐसा भी तो हो सकता है कि पांच प्रोडक्ट इंसर्ट हो जाए, उसके बाद यहाँ पे एरर आ जाए। अगर यहाँ पे एरर आ गई तब तो क्या हुआ भाई, पांच तो इंसर्ट हो चुके हैं। लेकिन हमें ऐसा नहीं करना चाहिए, हमें इन स्टेटमेंट को एज अ ट्रांजैक्शन एग्जीक्यूट करना था। मतलब कि अगर एग्जीक्यूट हो तो सारे हो, ना हो तो कोई भी ना हो। मतलब अगर पांच सही सही चले चल चल चुके हैं और अगर बीच में एरर आ गई तो ये भी अंडू हो जाए अपने आप। मतलब इसको as a transaction atomic statement execute करना है कि यही एक स्टेटमेंट है सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट, एंड चले तो सब चले, ना चले तो एक भी ना चले। तो इसको as a atomic statement as a transaction बनाने के लिए हम यहाँ पे यूज कर लेंगे ट्रांजैक्शनल, ट्रांजैक्शनल, ठीक है। तो अब ये एटॉमिक स्टेटमेंट मतलब एज अ ट्रांजैक्शन एग्जीक्यूट करेगा वो मेथड। तो इसके बारे में आप पढ़ सकते हो, बहुत काफ़ी चीज़ें हैं इसके बारे में, आई थिंक मैंने डिटेल वीडियो भी बना रखी है। तो कभी भी किसी मेथड को एज अ ट्रांजैक्शन एग्जीक्यूट कराना है तो आप ट्रांजैक्शनल इंटरफेस यूज कर सकते हो। इवन इस ट्रांजैक्शनल को आप क्लास के ऊपर भी लगा सकते हो। क्लास के ऊपर लगाने का मतलब होता है जितने मेथड्स हैं सब एज अ ट्रांजैक्शन एग्जीक्यूट होंगे। ट्रांजैक्शन का मतलब है कि जितने भी इसके अंदर इंस्ट्रक्शंस हैं वो चलेंगे तो सब चलेंगे सक्सेसफुली, नहीं चलेंगे तो एक भी नहीं चलेंगे। बीच में कुछ गड़बड़ हो गई तो अपने आप से पीछे का भी वो साफ कर देगा जितना काम सही सही हो चुका है, ठीक है। मतलब जैसे आपने आधा खेत जोत लिया तो अगर कुछ पेट्रोल खत्म हो गया तो भाई आपको खेत को सही करना पड़ेगा, पुराना रोल बैक करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये ट्रांजेक्शन का काम है। इसके बारे में डिटेल वीडियो मैंने बना रखी है एंड बहुत आसान है, इसको यूज़ करना चाहिए। इसके अंदर आपके डेटाबेस लॉजिक आ जाएगा और बाकी बिजनेस लॉजिक आ जाएंगे, ठीक है। सो आई थिंक हम लोगों ने जितने मैंने यहाँ पे आ, लिख रखे थे एनोटेशन वो सबने सबको कवर कर दिया। बाकी यार आपको कोई और एनोटेशन चाहिए तो आप नीचे बता सकते हो, नीचे कमेंट करो फटाफट फटाफट, हम वीडियोस के बनाएंगे एंड यहाँ पे मैं ऐड कर दूंगा, ओके। अगर आपने सीरीज नहीं एक्सेस की अभी तक तो जाके एक्सेस कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ध्यान रखिए, जय हिंद भारत। और हाँ यार, अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बहुत सारा कॉन्टेंट हमने अपलोड कर दिया चैनल पे, उसको जाके एक्सेस करो, देखो, एंड और भी कंटेंट आने वाला है तो आप स्टे ट्यून रहिए एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ध्यान रखिए, बाय बाय।
It's not a game, it's a rage thing.